Hello students, तो एक बार फिर से आपका स्वागत है Illustrator के क्लास में। ये है Illustrator का सेकेंड क्लास, ठीक है। तो पिछले वीडियो का जो मैंने पिछले वीडियो में जो पिछले क्लास में मैंने पढ़ाया था, उम्मीद है कि आप सभी ने सबों ने प्रैक्टिस किया होगा। तो चलिए अभी हम लोग इसको आगे लेके चलते हैं। यहाँ पे हमने सेवन बाई फाइव की एक चीज़ें बना ली है। मैं इसको थोड़ा एडिट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक चीज़ और दिखाता हूँ कि ये हमारा जो पेज है सेवन बाई फाइव का था। अगर आप डॉक्यूमेंट सेटअप में जाएंगे और एडिट आर्टबोर्ड में जाएंगे या फिर यहाँ से एडिट आर्टबोर्ड में जाएंगे, आप इसको मैनुअल भी बड़ा कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपको कोई किसी भी तरह का लाइक साइज से मतलब नहीं है फिलहाल, तो आप इसको ऐसे भी ड्रैग करके अगर बड़ा करोगे तो भी ये बड़ा हो जाता है। ये देखिए, तो भी ये बड़ा हो जाएगा। स्केप कर देंगे, स्केप हो जाएगा। Okay great. सो अब क्या करना है, तो अब यहाँ पे और भी चीजों को चलिए थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। मैं आप यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलेगा selection tool. This is the selection tool, जो कि किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए बेसिकली मूव टूल ही है। आप उससे उसको मूव कर सकते हैं। लाइक like अगर मैं यहाँ पर एक ऐसे बॉक्स बना लूँ तो ये जो टूल है ये बेसिकली इससे आप इसको मूव कर सकते हैं, ठीक है। इसको आप यहाँ से ऐसे मूव कर सकते हैं। एंड ठीक उसके नीचे में आपको, और जब आप मूव टूल में रहेंगे, जब आप मूव टूल को सिलेक्ट करके रखेंगे तो आपको यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलने वाले हैं, बहुत सारे ऑप्शंस मिलने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पे जैसे अलाइनमेंट का है, इधर कुछ शेप वगैरह का है, और इधर ओपेसिटी है। लाइक अगर आप चाहो तो इसकी ओपेसिटी कम कर सकते हो, ठीक है, कलर वगैरह फिल करने का, ये सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे रिगार्डिंग this. क्योंकि ये सिलेक्टेड है बोलकर आपको ये मिल रहा है। आप यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो ये बाय डिफॉल्ट इतना तो मिलता ही है, ये आपको मिल रहा है ऐसे। जैसे इसको सिलेक्ट करोगे और भी ऑप्शंस ऐड हो जाएंगे। ये टूल क्या है, ये है डायरेक्ट सिलेक्शन टूल। ये डायरेक्ट सिलेक्शन टूल क्या करता है कि अगर आपको अपने शेप को एडिट करनी है, लाइक आपको अपने शेप को एडिट करनी है तो आपको डायरेक्ट सिलेक्शन टूल का हेल्प लेना पड़ेगा। यानी कि अगर आप इसमें जाएंगे तो इससे आपसे बड़ा छोटा कर सकते हैं, आप किसी पर्टिकुलर कॉर्नर को इधर उधर नहीं कर सकते। लेकिन अगर आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो इससे आप पर्टिकुलर कॉर्नर को आप चेंज कर सकते हो, जैसा भी आपकी रिक्वायरमेंट है उस तरीके से इसको आप चेंज कर सकते हो। This is the direct selection tool. So ये काफी इंपॉर्टेंट है। किसी भी शेप को एडिट करने के लिए बेसिकली हमें इस डायरेक्ट सिलेक्शन टूल को लेना है। अभी जैसे देखो, अभी मैं इससे इसको मूव कर रहा हूं, कहीं पे भी मूव कर लो। और यहाँ पे अगर मैं सपोज एक सर्कल बना लेता हूं ऐसे, अभी बस डेमो के लिए दिखा रहा हूं, ये सब कैसे क्रिएट करते हैं ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। और अगर मुझे इसको एडिट करना है तो मैं डायरेक्ट सिलेक्शन पे जाऊंगा एंड इसको ऐसे सिलेक्ट करेंगे। जैसे आप सिलेक्ट करोगे इसके हैंडल्स आपको दिखने लग जाएंगे। अब आपको क्या करना है, इसको आप इस तरीके से डाउन कर सकते हैं, इसको पकड़ के आप थोड़ा इधर कर सकते हैं, लाइक इधर, इसे पकड़ के इधर। सो जो भी आपको करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से लाइक कार्टूनिक जो फेस होता है, मुंह, स्माइली वगैरह, वो सारी चीजें आप यहाँ पे बना सकते हो। तो ये जो टूल है ये खास करके ऑब्जेक्ट को एडिट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। आप अगर इसको घुमाएंगे तो देखिए दूसरा वाला भी घूम रहा है। तो ये सब कैसे करते हैं ये भी हम आपको बताएंगे धीरे धीरे करके, आने वाले क्लासेस में मैं बताऊंगा इसके बारे में। सो, अभी ये देखिए हमने एडिट कर लिया है और ये भी एडिट हमारा हो चुका है। ऐसा सपोज मान लो कि आपको यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि इस तरीके से कुछ ऑब्जेक्ट्स हैं। अभी हम लोग बात करते हैं कि कलर वगैरह कैसे फिलअप करना है। डिलीट करने के लिए तो आप डिलीट कर सकते हो नॉर्मली। अगर आपको यहाँ पे कोई शेप तैयार करनी है तो सिंपल आपको क्या करना है कि आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ पे जाकर यहाँ से आप कोई भी शेप ले सकते हो। लेकिन फोटोशॉप में क्या था कि आपको बार बार यहाँ पे ऐसे क्लिक करके इस पे जाना होगा, सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर एक बढ़िया फंडा है, क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो, क्लिक करके अगर इधर आओगे तो इधर में आपको एक एरो मिलेगा, ये पूरे बॉक्स के साइड में एरो मिलेगा। अगर आप इस पे क्लिक कर दोगे ना तो ये बाहर निकल जाएगा। ये देखिए ये आपका बाहर निकल के आ गया और अब आप इसको कभी भी ले सकते हो, आपको बार बार यहां पे क्लिक करके जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप डायरेक्टली यहां से आएंगे और यहां से जो भी शेप आपको लेने हैं वो शेप आप ले सकते हैं। तो मैं यहां से ले लेता हूं लाइक रेक्टेंगल, और इस पे अगर माउस लेके जाओगे तो आपको दिखाएगा रेक्टेंगल लिखा हुआ। यहाँ पे लेके जाओगे तो राउंडेड रेक्टेंगल, ये राउंडेड रेक्टेंगल और ये सारा यहाँ पे शेप है। उस तरीके से जैसा फोटोशॉप में था वैसा आपको यहाँ पे सिलेक्शन कुछ वैसा नहीं मिलने वाला है। तो अभी मैं यहाँ पे आता हूं और अब मैं आपको दिखाता हूं कि यहाँ पे जो रेक्टेंगल क्रिएट करेंगे आप, तो रेक्टेंगल क्रिएट करने का क्या तरीका है। आप यहाँ पे आए और यहाँ पे आकर सिंपल ऐसे रेक्टेंगल क्रिएट कर लीजिए। ये देखो जैसे आपने क्रिएट किया ना, अभी आप देखोगे कि इसके अंदर एक रेड कलर आ रहा है। क्यों आ रहा है? <clears throat> क्योंकि यहाँ पे बाय डिफॉल्ट रेड फील है। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको दिख रहे होंगे। ये जो दो ऑप्शन आपको दिख रहा है, ये पहला वाला जो है वो फील कलर है एंड दूसरा वाला जो है स्ट्रोक कलर है, यानी कि उसका आउटलाइन का कलर है। तो अगर आप इसको जूम करके देखोगे तो आपको दिखेगा कि एक ब्लैक कलर का आउटलाइन भी इसके साथ है, क्योंकि यहाँ पे कलर ब्लैक दिया हुआ है तो इसका आउटलाइन भी ब्लैक है। तो अगर आपको लगता है कि नहीं मुझे ये रेड नहीं चाहिए या मुझे यहाँ पे कलर नहीं चाहिए, सिर्फ आउटलाइन चाहिए, तो आप यहाँ पे क्लिक करें और यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे नन करके एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर दो और बाहर क्लिक कर दीजिए। ये देखिए आपका एक बॉक्स बन गया, आपका एक सिंपल सा यहाँ पे बॉक्स बनके तैयार है। कोई ज्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, यहाँ पे बॉक्स बनके तैयार है। अभी आप अगेन यहाँ पे जाओ और यहाँ पे करो तो देखो इसमें कोई कलर नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी आप पहला बार करते हैं तो वो बाय डिफॉल्ट हो जाता है। तो अभी यहाँ पे कोई कलर नहीं आएगा, ठीक है। जो भी आप बॉक्स बनाएंगे या कोई भी शेप बनाएंगे यहाँ पे कलर नहीं आएगा, ठीक है।
<clears throat> चलिए, सो, अगर आपको इसमें कलर भरना है तो इसको आप ऐसे सेलेक्ट कीजिए एंड सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है और जो भी कलर आपको चाहिए यहाँ से आप ले सकते हो। लेकिन अभी आप सोच रहे होगे कि यहाँ पे तो कुछ लिमिटेड कलर्स हैं और कलर तो है नहीं, तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जाना है, ये fill shortcut is X, X जो है इसका शॉर्टकट है, मतलब एक्स और इधर में होगा। तो यहाँ पे आप डबल क्लिक करो, यहाँ पे आ गया, सेम फोटोशॉप जैसा आ जाएगा। और यहाँ से आपको जो भी कलर भरना है वो कलर आप यहाँ से ऐसे पिक कर लीजिए, ओके कर दीजिए, कलर ऑटोमेटिकली यहाँ पे फील हो जाएगा। एंड ये इसका एक फायदा क्या है <clears throat> इसका एक फायदा क्या है कि अभी अगर देखो, अभी अगर आप यहां से दूसरा कलर बनाओगे, ये कलर भर गया यहाँ पे, लेकिन वो पर्पल वाला भी यहाँ पे सैंपल हो गया है, ये देखिए। तो अभी आप जस्ट क्लिक कर दोगे तो वो आ जाएगा। ये एक बहुत बढ़िया फायदा है यहाँ पे। जैसे सपोज मान लो कि तुम यहाँ पे गए और <clears throat> double click किया, यहां से आपने ये कलर भर दिया, कलर आ गया। अब आपको किसी ने बोला कि भाई ये तो आपने कलर फील कर दिया, लेकिन मुझे वही कलर चाहिए जो आपने पहले भरा था। Don't worry, आप यहाँ पे जाइए, यहाँ से जो कलर आपने पहले यूज किया है वो सब सैंपल हो जाएगा, जो कलर चाहिए ले लीजिए। अब एक चीज और आप ध्यान से समझना, जब आप यहाँ पे क्लिक कर रहे हो ना, यहाँ पे क्लिक कर रहे हो, देखो मैं एकदम लाइक एकदम ब्लड वाला रेड, जो मतलब एकदम एकदम प्योर जो रेड है वो रेड मैं यहाँ पे चूज कर रहा हूं। या आप देखो ग्रीन में एकदम देखो कितना एकदम ब्राइट ग्रीन है, जैसे ही ओके कर रहा हूं, लेकिन यहां पे उतना ब्राइट नहीं आ रहा है, ठीक है, यहां पे उतना ब्राइट नहीं आ रहा है। इसके पीछे रीजन है, रीजन है क्योंकि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो सी एम वाई के में है, ठीक है, जो आपका डॉक्यूमेंट है वो बेसिकली सी एम वाई के में है। तो सी एम वाई के में होने की वजह से आपका एक प्रॉब्लम यही आएगा कि आपको कलर जो भी है वो थोड़ा सा फेड होकर आएगा, मतलब थोड़ा सा डल कलर आएगा। तो हम इसको सी एम वाई के से हटा के आर जी बी में कर लेते हैं, फिर चेक करते हैं कि क्या होता है। तो कोई बात नहीं है, आप यहाँ पे फाइल में जाइए, डॉक्यूमेंट सेटअप में चले जाइए, एडिट आर्ट बोर्ड, ओ यहाँ से आपको जाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट सेटअप में जाइए। और यहाँ पे आपको डायरेक्ट डॉक्यूमेंट सेटअप में अगर आप आते हैं तो देखो डॉक्यूमेंट सेटअप के अंदर में यहाँ पे आपको ऐसे कलर मोड नहीं दिखा रहा है, ओके, सो कैंसिल करो, सीधा फाइल में जाओ, डॉक्यूमेंट कलर मोड में चले जाओ, इसको कर दो आर जी बी, आर जी बी कर दिया। अभी आप यही वाला कलर को भरिए, सेम कलर को। मैं एक काम करता हूं, उसके लिए मैं एक काम करता हूं कि मैं एक इधर कॉपी बना के रखता हूं, ठीक है। सो यहां पे मैं जाता हूं और सेम कलर को मैं यहां पे भरता हूं। अभी आप देखिएगा दोनों में आकाश जमीन का अंतर आएगा। See biggest difference, this is the C M Y K and this is the R G B. तो ये डिफरेंस होता है आपके कलर को लेकर कि अगर कौन सा कलर मोड पे आप काम कर रहे हैं तो उस कलर मोड से रिलेटेड आपको आएगा। तो जनरली हम लोग प्रिंटिंग के लिए तो सी एम वाई के ही यूज करते हैं, तो अगर आपको वैसा कुछ रिक्वायरमेंट है तो आपको वही यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हम सी एम वाई के में से आर जी बी में आ गए हैं, तो आप देख सकते हो आर जी बी का colour and this is the C M Y K का कलर। सो मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे किसी भी टाइम में आकर वही पुराना कलर को आप ले सकते हैं। ये देखिए, तब ये बहुत डल दिख रहा था, अभी ये बहुत बढ़िया दिखेगा। अब ये तो मैंने बताया कि एक तरीका हो गया क्रिएट करने का, लेकिन अब सपोज मान लो कि इसका एक साइज हमें चाहिए, लाइक इसका मुझे साइज चाहिए फाइव बाई फाइव, तो इसका साइज हम कैसे सेट करेंगे, इसका साइज हम कैसे सेट करेंगे फाइव बाई फाइव? तो बहुत ही सिंपल है, आपको क्या करना है, इसको सिलेक्ट करना है एंड then मैं इसको ऊपर लगाता हूं and then just go to the properties and property के अंदर में आपको यहाँ पे विद एंड हाइट मिल जाएगा, तो आपको फाइव बाई फाइव कर देना है, आपका हो गया, ठीक है। या फिर आप इसको कर दीजिए लाइक थ्री बाई थ्री, आपका हो गया, आप इसको साइड कर लीजिए, डन। तो अगर मुझे पहले, और एक और तरीका है जहां पे आप फाइल मतलब ऐसे बॉक्स को क्रिएट कर सकते हैं विथ प्रॉपर साइज, ठीक है। एक और तरीका है जहां पे आप बॉक्स को क्रिएट कर सकते हैं विथ प्रॉपर साइज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कैसे करना है चलिए मैं बताता हूं। सो, सबसे पहले आपको यहां पे क्लिक करना है बॉक्स पे एंड यहां पे आकर आपको ऐसे ड्रैग ना करके सिंपल क्लिक कर दो, सिंपल क्लिक। जैसे ही आप एक सिंपल क्लिक करेंगे तो सिंपल क्लिक करते ही यहां पे आपको ये चीज मिलना शुरू हो जाएगा। यहां पे विद एंड हाइट पूछ रहा है तो आप यहां पे डाल दीजिए three by three and three by three inch का है, ये देखिए थ्री बाई थ्री इंच का आपको एक मिल गया। So this are very simple, बहुत ही मतलब अगर आप फोटोशॉप के साथ कंपेयर करें तो मुझे लगता है कि this is amazing. Like Photoshop से बहुत ही क्विक, बहुत सारा काम ऐसा है जो क्विक हो जाता है, लेकिन फोटोशॉप और इलस्ट्रेटर में अगर डिफ्रेंशिएट करने जाओगे तो एक छोटा सा डिफरेंस आपको ये मिलेगा कि जैसे आप फोटोशॉप में कोई इमेज का कटिंग कर सकते हो, उस तरीके से आप यहां पे इमेज को कट नहीं कर सकते। उसके लिए आपको अगेन फोटोशॉप का ही हेल्प लेना पड़ेगा, उसके लिए अगेन हमें फोटोशॉप का हेल्प लेना पड़ेगा। तो ये देखिए हमारा बॉक्स आ गया है। तो ये दो तरीके हैं जिससे हम्म
Sir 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 pen tool से नहीं कर सकते?
नहीं, यहाँ पे पेन टूल वो काटने वाला पेन टूल नहीं है।
Okay sir.
हम्म यहाँ यहाँ पे पेन टूल है मगर वो काटने वाला पेन टूल नहीं है, जैसा फोटोशॉप में वर्क करता है वैसा यहाँ पे नहीं मिलेगा आपको।
Okay sir.
ओके, सो ये हमारा यहाँ पे हो गया। सो हमने बॉक्स क्रिएट कर लिया। अब अगर आपको बॉक्स को बड़ा छोटा करना है तो बहुत ही सिंपल है, आप इसको ऐसे सिलेक्ट करेंगे एंड सिलेक्ट करके आप जिस कॉर्नर से बड़ा छोटा करना चाहते हैं आप ऐसे कर सकते हैं। ये जो लाइन है ना, इस लाइन को हम लोग बोलते हैं because ये जो लाइन है ये स्मार्ट गाइड और डायनामिक गाइड्स आप इसको बोल सकते हैं। ये बाय डिफॉल्ट ऑन रहता है, आप चाहो तो इसको ऑफ भी कर सकते हो। ये देखो यहाँ पे आपको मिलेगा like a smart guide, control U इसका शॉर्टकट है। अगर आप अपने कीबोर्ड पे कंट्रोल you press करेंगे तो ये स्मार्ट गाइड ऑन ऑफ हो सकता है। अगर आप उसको चारों तरफ से बड़ा छोटा करना है तो आपको यहाँ पे शिफ्ट एंड ऑल्ट दबाना होगा। शिफ्ट एंड ऑल्ट दबाएंगे तो ये चारों तरफ से बड़ा छोटा हो सकता है। और अगर किसी एक साइड से आपको करना है तो किसी एक साइड से करने के लिए आप नॉर्मल कर सकते हो, उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई भी प्रेस नहीं करना है बटन, नॉर्मल आप किसी भी एक साइड से कर सकते हो। और अगर कॉर्नर से करोगे तो ये आप जिस तरीके से माउस को घुमाएंगे वैसा होगा। और अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ ऐसे बड़ा हो तो शिफ्ट दबाना होगा आपको। डन। सो ये तो हो गई हमारी। अब यहां पर जैसा कि मैंने आपको लेयर के बारे में बोला था कि लेयर यहां पे थोड़ा सा डिफरेंट है, तो वो लेयर थोड़ा सा डिफरेंट कैसे है चलो मैं आपको समझाता हूं। सो एक्चुअल में क्या होता है, मैं थोड़ा लेयर को बाहर निकाल लेता हूं तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। बेसिकली अगर हम फोटोशॉप में फोटोशॉप की बात करें तो फोटोशॉप में क्या होता था कि अगर जैसे यहाँ पे लेयर वन है, फोटोशॉप में होता था कि अगर आपने कोई मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स बनाए तो वो सारे के सारे उसी लेयर में हो जाएंगे जब तक कि आप उसको नया लेयर क्रिएट ना करो। लेकिन इलस्ट्रेटर के अंदर में एक फैसिलिटी है ऑफ अ सब लेयर, ठीक है। इलस्ट्रेटर के अंदर में एक फैसिलिटी है सब लेयर का, ठीक है। सो यहां पर एक सब लेयर की फैसिलिटी आपको मिलती है। मतलब कि देखो मैंने, अगर आप देखोगे तो आपके हिसाब से मैंने सारे के सारे एक ही लेयर में क्रिएट करे हुए हैं, but this is the main layer. When you will click on this icon you will get a different layer जो कि सेपरेट है, जो सब अलग अलग है। देखो सब अलग अलग है। लेकिन फोटोशॉप में अगर आपने ऐसे एक लेयर में क्रिएट कर दिया और आप किसी एक को मूव करेंगे तो वो सब मूव होता है, यहां पे नहीं होगा, जिसको आप सिलेक्ट करेंगे सिर्फ वही होगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि नहीं लेकिन सर मैं चाहता हूं कि सबको एक साथ ही मूव करूं, then आप इसको क्लिक कर दीजिए। यहां पे आपको मैं थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूं, यहां पर एक बटन है, इसको आप क्लिक कर दीजिए।
अगर आप इसको क्लिक करेंगे, इसका मतलब कि आपने सबको सिलेक्ट किया, अब आपका सब एक साथ मूव होगा। ये देखो जैसे मैंने इस पर क्लिक किया, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो मैं थोड़ा बाहर क्लिक कर देता हूं। जैसे ही मैंने ये देखो ये सब इंडिविजुअल है, जैसे ही मैंने इसके ऊपर क्लिक किया ना, सारे के सारे ब्लू हो गए। इसका मतलब कि सब के सब सिलेक्टेड है। Now when will move it, ये सब के सब एक साथ ही मूव होने वाले हैं, अलग अलग नहीं होगा, सब के सब एक साथ मूव होगा। So this is the facility, जो कि बहुत अच्छा फैसिलिटी है कि आप चाहो तो पूरा डिजाइन एक पेज एक ही लेयर में बना सकते हो, लेकिन नहीं बनाना चाहिए। कैसे काम करना है वो सारी चीजें बताएंगे आने वाले क्लासेस में। लेकिन आप यहाँ पे चाहो तो एक ही लेयर में भी सारा डिजाइन बना सकते हो, वो अलग अलग लेयर में ही क्रिएट होगा। यानी कि आप जो भी क्रिएट करेंगे वो सब अलग अलग लेयर में ही क्रिएट होगा। आप इसका रीनेम कर सकते हो। देखो जो अगर रेक्टेंगल है तो यहाँ पे देखो इसका ऑटोमेटिकली नाम रेक्टेंगल है, अगर इलिप्स है तो इलिप्स है, इलिप्स है। और आप चाहो तो इसका डबल क्लिक करके इसको रीनेम भी कर सकते हो, इसको भी डबल क्लिक करके इसको भी रीनेम कर सकते हो। तो ये था लेयर का फंडा। तो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि बॉक्स वगैरह कैसे क्रिएट करना है, कलर कैसे भरना है, एंड लाइक लेयर को लेयर क्या है, कैसे काम करता है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और उम्मीद है कि आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे। एंड पिछली वीडियो अगर नहीं देखे हो ना तो प्लीज़ एक बार जाकर उसको देख लीजिएगा, क्योंकि और वो एंड स्क्रीन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा, वहां से भी आप दे सकते हो। ठीक है, तो प्रैक्टिस कीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए दीजिए हमें इजाजत। Bye bye, take care and thank you so much for watching this video.